हेलो दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ा था यूनिट डिजिट निकालना, उसकी एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी आप लोगों को। आज हम बताने जाते हैं, जा रहे हैं divisibility रूल। क्या बताने जा रहे हैं? Divisibility rule. यूँ तो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा divisibility रूल, जिसको हिंदी में बोलते हैं विभाज्यता का के नियम। आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, किताबों में भी दिया रहता है, लेकिन आज कुछ आपको इसमें स्पेशल ज़रूर मिलेगा, इसकी हम आप लोगों से गारंटी लेते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं विभाज्यता के नियम। सबसे पहले बात करते हैं दो की। दो का नियम क्या होता है? आप लोगों ने पढ़ा है कि इकाई के अंक में क्या होता है, जीरो दो चार छः आठ दिया गया हो तो क्या होगा, दो से विभाज्य होगा। ऐसा होता क्यों है, आज ये बताने जा रहे हैं। देखो, जैसे एक संख्या दे रहा है ए बी सी डी, क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, A into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D लिख सकते हैं। आप कहेंगे ऐसा कैसे लिख सकते हैं, तो ये हम बता रहे हैं कैसे लिख सकते हैं। जैसे दे रहा है तेईस सौ बावन या तेईस सौ इक्यावन, तो इसका मतलब हो गया टू इंटू वन थाउजेंड मतलब दो हज़ार प्लस तीन into hundred plus five into ten plus one. और हमें डिवाइड किससे करना है, दो से। दो का विभाज्यता का रूल निकालना है, तो आप क्या करेंगे, दो से डिवाइड करने के लिए देखेंगे, इससे काटेंगे, ये वाला कट जाएगा, ये वाला कट जाएगा, ये कट जाएगा। आप देखो याद रखो, अगर जैसे दे रहा है बारह, कह रहा है दो से कट रहा है कि नहीं कट रहा है, तो इसका मतलब चार गुणा तीन भी लिख सकते थे। तो दो से अगर ये चार कट रहा है तो ये पूरा का पूरा क्या माना जाएगा, दो से विभाज्य माना जाएगा। मतलब ये थाउजेंड कट रहा है तो ये पूरा विभाज्य माना जाएगा। ठीक है, माना जाएगा कि पूरा का पूरा क्या है, डिविजिबल है। अब बचा कौन सा, अंतिम, तो इसलिए हम लोग कह देते हैं दो से अगर ये अंतिम अक्षर मतलब इस तरफ का इकाई का अक्षर अगर विभाज्य है तो पूरी की पूरी संख्या क्या होगी, दो से विभाज्य होगी। देखो जैसे दे रहा है five four eight two, last में दो है, दो में दो का भाग चला जाएगा, तो इसलिए क्या है, ये दो से विभाज्य है। जैसे दे रहा है four eight three nine six, अब कितनी भी बड़ी संख्या दे रहे दे दे, अगर इकाई के अंक में दो का भाग जा रहा है तो वह संख्या क्या होगी, दो से विभाज्य होगी। जैसे eight six seven eight two zero, इसमें इकाई के अंक में अगर दो का भाग जा रहा है तो ये संख्या पूरी की पूरी क्या होगी, दो से विभाज्य होगी। ये बात हो गई किसके, दो के divisibility रूल की। अब बात करते हैं किसके, चार के divisibility रूल की।
चार के। तो देखो चार का क्या लिख सकते हैं, ये था ए बी सी डी, इसी को हम लोग लिख सकते हैं A into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D upon four. Four से डिवाइड करना है, फोर से इसको डिवाइड करेंगे दो सौ पचास, फोर से इसको डिवाइड करेंगे पच्चीस। क्या फोर से डिवाइड होगा? नहीं होगा। फोर से डिवाइड होगा कि नहीं होगा? बचे इस सी और इतने को हम लोग क्या लिख सकते थे, इसको हम लिख सकते हैं सी डी। लिख सकते हैं कि नहीं? कैसे लिख सकते हैं देखो, चाहे पाँच इंटू दस प्लस अगर चार दे रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, पाँच नाम पचास और ये चार चौवन, इसका मतलब यही हुआ, मतलब ये सी डी आ गया, पाँच आ गया और ये चार आ गया, दस जैसे इसमें था दस इसमें। तो इस प्रकार इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। और ये अंतिम दो अंक अगर चार से, क्योंकि ये पूरे के पूरे क्या थे, चार से विभाज्य थे, बचे कौन से, अंत के दो अंक। तो अंत के दो अंक अगर चार से विभाज्य हैं, अभी तो ये बेसिक बता रहे हैं, मैं कुछ आपको और आगे बहुत ही अच्छा मिलने वाला है, आपको ये सब बता देंगे। उन्नीस का डिविजिबिलिटी रूल, सत्रह का डिविजिबिलिटी रूल, इक्कीस का डिविजिबिलिटी रूल, तेईस का डिविजिबिलिटी रूल, तैंतीस का डिविजिबिलिटी रूल, इकतीस का डिविजिबिलिटी रूल, सब आप समझ जाएंगे। और ऐसे ट्रिक से बताएंगे कि आपको क्या होगा कि आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही रटने की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखते हैं, तो चार के डिविजिबिलिटी रूल में हम लोगों ने क्या पढ़ा, चार के डिविजिबिलिटी रूल में पढ़ा कि अंत की अगर दो संख्याओं, लास्ट की दो संख्याओं में, लास्ट के दो अंक में, या इस तरफ से प्रारंभ के मान लें दो अंक में क्या जा रहा है, इकाई चार का भाग जा रहा है, तो ये संख्या क्या होगी, चार से विभाज्य होगी। इसके बाद अगर बात करें आठ की, तो आठ को फिर इसको लिख लो one A into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D upon में लिखेंगे एट। एट से ये डिवाइड है, ये डिवाइड होगा नहीं, ये डिवाइड होगा नहीं, ये डिवाइड होगा नहीं, तो इसको क्या लिख सकते हैं, बी सी डी। मतलब अंत की अगर तीन संख्याएं आठ से विभाज्य हैं तो वह संख्या क्या होगी, पाँच आठ से विभाज्य होगी। अब देखो जैसे इसकी बात अब बात करें तो इसमें देखो समझो इसका मतलब था दो की पावर एक, इसका मतलब था दो की पावर दो, इसका मतलब था दो की पावर तीन। मतलब जब दो की पावर एक थी तो अंत का एक अंक देखा, जब दो की पावर कितनी है दो है तो अंत के दो अंक देखे, जब दो की पावर कितनी है, जब दो की पावर तीन है तो अंत के तीन अंक देखे। ऐसे सोलह की बात करें, दो की पावर सोलह, सॉरी सोलह की बात करें तो सोलह में क्या होता है, दो की पावर चार, तो अंक के कितने अंक देखेंगे, अंतिम चार अंक। दो की पावर ऐसे बात करें किसकी, अगर बत्तीस की, बत्तीस का मतलब दो की पावर पाँच, तो कितने अंक देखेंगे, लास्ट के पाँच अंक देखेंगे। तो ये डिविजिबिलिटी रूल हो गया, विभाज्यता का नियम किसका, दो का, दो का, चार का, आठ का, सोलह का, बत्तीस का। अब बात करते हैं हम लोग पाँच वाले में, तीन का और नौ का एक साथ बताएंगे।
देखो बात करते हैं विभाज्यता के नियम पाँच का। पाँच के लिए फिर वही संख्या जैसे ए बी सी डी लिया तो इसका मतलब था A into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D upon five. Five से ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, बचेगा कितना? लास्ट का डी। तो मतलब अगर लास्ट के अंतिम अंक में पाँच का भाग जा रहा है तो वह संख्या क्या होगी? पाँच से विभाज्य होगी। और अंतिम अक्षर में पाँच का भाग तभी जाएगा जब क्या होना चाहिए, ये या तो जीरो हो और या पाँच हो। अंत का अंक जीरो होगा तो जीरो में पाँच का किसी हर संख्या का प्रत्येक संख्या का जीरो में भाग चला जाता है और पाँच होगा तब भी चला जाएगा। तो ये बात हो गई किसकी? पाँच की पावर एक की, मतलब पाँच की। बात करते हैं पच्चीस की, जिसको लिख सकते हैं पाँच की पावर दो। सेम यही संख्या लेंगे, A into one thousand plus B into hundred plus C into ten और प्लस डी, और अपॉन में क्या दे रहा रखेंगे ट्वेंटी फाइव। पच्चीस से डिवाइड करेंगे, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये दोनों नहीं कटेंगे। पाँच की पावर दो था तो अंत के कितने अंक देखे? दो अंक। ऐसे अगर 125 की बात करें तो 125 का मतलब पाँच की पावर कितनी? तीन। तो आप कितने अंक देखेंगे? तीन अंक। Plus B into one hundred plus C into ten plus D upon twenty five. इससे ये वाला कट रहा है, ये तीनों के तीनों नहीं कटेंगे। 125 था, एक सौ पच्चीस अट्ठे वन थाउजेंड। तो इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा इसका बी सी डी, अंत की तीन देखेंगे। ऐसे अगर पाँच की पावर चार होता, छः सौ पच्चीस होता तो कितने अंक देखते? चार अंक देखते। ये हो गया पाँच का। स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले सकते हैं आप लोग। अब देखो बात करते हैं पाँच के बाद, पाँच के बाद बात करते हैं किसकी हम लोग, तीन की। तो देखो तीन के लिए जैसे दे रहा था ए बी सी डी संख्या हम वही ले रहे हैं, तीन का चेक करना है हमें। तो क्या तरीका, इसको लिख सकते थे one into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D upon में क्या होगा थ्री। अब देखो ये तो ना तो ये तो डिविजिबल है, ना ये इससे डिवाइड होगा तीन से, ना तीन से ये डिवाइड होगा, ना ये होगा। क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे नौ सौ निन्यानवे ए प्लस ए हो जाएगा एक हज़ार, नौ सौ निन्यानवे एक जोड़ेंगे। सेम ये हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं निन्यानवे बी प्लस बी, इसको नाइन सी प्लस सी और प्लस के डी अपॉन थ्री। अब इनको तीनों को एक साथ, ये इससे ये भी डिविजिबल है, ये भी डिविजिबल है, ये भी डिविजिबल है, क्या बचा A plus B plus C, A plus B plus C plus D upon तीन। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि यदि अंकों का योग तीन से विभाज्य है तो वह संख्या तीन से विभाज्य होगी। जैसे जैसे इसको चेक करना है तो क्या होगा, तीन से डिविजिबल है कि नहीं है, तो कैसे चेक करेंगे, नौ तीन बारह, बारह छः अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस दो चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस में आठ जोड़ेंगे आएगा कितना, पच्चीस आठ तैंतीस, सॉरी तैंतालीस, नहीं सॉरी तैंतीस आएगा, हाँ तैंतीस आएगा, तैंतीस में तीन से भाग देंगे कट जाएगा। सिंपल तरीका और निकालने का, तीन में तीन का भाग चला जाएगा, नौ में चला जाएगा, छः में चला जाएगा, चार दो छः में चला जाएगा, आठ एक नौ में चला जाएगा। इसका मतलब तीन से क्या है, डिविजिबल है। ऐसे ही चेक करते हैं नौ की, नौ का चेक करते हैं तो फिर यही संख्या लेंगे, A into one thousand plus B into hundred plus C into ten plus D. देखो आप लोग ऐसा क्यों होता है, अगर इस हिसाब से पढ़ोगे, जैसे शुरुआत में आप लोग फर्स्ट ईयर इंटर में पढ़ते थे, नाइन्थ हाई स्कूल में पढ़ा है, तो हर बात पे आप लोगों का क्वेश्चन होता था क्यों, और आपके टीचर भी कहते थे कि ऐसा पूछो आप, ऐसा होता है तो क्यों होता है। तो यही चीज़ आपको क्या करना है, क्यों, अगर आपने एक बार समझ लिया तो आपको क्या होगा, ये हमेशा याद बने रहेंगे। आप देखो इसको, या कभी फंस भी रहे हो, आपको याद नहीं आ रहा है तो आप स्वयं से उसका नियम बना सकते हैं। तो देखो इसको समझो, इसको करेंगे तो इसको देखा डिवाइड करेंगे कितने से, नाइन से। अब नाइन से डिवाइड करेंगे तो ये होगा नहीं, तो नाइन से डिवाइड करने के लिए क्या लिख सकते हैं, वही नौ सौ निन्यानवे प्लस ए प्लस इसको लिख सकते हैं निन्यानवे बी प्लस बी प्लस इसको लिख सकते हैं nine C plus D, nine C plus C plus D upon nine. Nine से ये कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, बचेगा A plus B plus C plus D. तो A plus B plus C plus D upon three. तो सेम यही दोनों के नियम होते हैं, जो तीन का नियम होता है वही नाइन का नियम होता है। यदि संख्या के अंकों के योग में नौ का भाग जा रहा है तो वह संख्या क्या होगी, नौ से डिविजिबल होगी। सेम वही तीन में कि यदि अंकों की के योग में संख्या का भाग जा रहा है तो वह संख्या क्या है, नौ से डिविजिबल होगी। बहुत गर्मी है, ठीक है, पंखा चला नहीं सकते क्योंकि आवाज़ आने लगती है पंखे की। और इतनी मेहनत के बाद अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं, शेयर और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, इतना तो कर ही सकते हैं हमारे लिए, बाकी आपकी इच्छा, लेकिन पढ़े ज़रूर, करें या ना करें। अब देखो बात करते हैं किसकी, हम लोग इलेवन की। इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है, तो देखो इसको समझो। इसको समझने के लिए क्या होगा, जैसे दे रहा था A B C D E F, ये आपको दे रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं जी, मान लो इसको एक स्थान पे, ये दो पे है, तीन पे है, चार पे है, पाँच पे है, छः पे है, सात पे। तो डिविजिबिलिटी रूल चेक करने का तरीका होता है सम स्थानों पे जो अंक दिए गए उनका योग और विषम स्थानों पे दिए गए अंकों का योग। तो सम स्थान पे है एफ, इधर से अगर देखें तो ये विषम स्थान का लिख लो जी, ये हो जाएगा ई, ये हो जाएगा सी और ये हो जाएगा कितना ए। और इसमें घटाएंगे किसका, इनका योग किसका, एफ डी बी।
इनका योग घटा देंगे, अपॉन किससे डिवाइड कर देंगे, ग्यारह से। अगर वो ग्यारह से डिवाइड है तो क्या होगा, वो ग्यारह, ये पूरी की पूरी संख्या जो दी गई है वो ग्यारह से डिवाइड होगी। जैसे देखो एग्जाम्पल में बता दें, जैसे तेरह सौ इकतीस सभी को पता है। अब इनका स्थान एक दो तीन चार ये हो गया। अब देखो एक दो, अब इसको क्या करेंगे, इनको इनको जोड़ेंगे, इसको इसको जोड़ेंगे, तो तीन और एक चार, और ये क्या होगा तीन और एक चार, आपस में घटाया क्या आया जीरो, जीरो में ग्यारह का भाग देंगे चला जाएगा, इसका मतलब इसमें भी ग्यारह का भाग चला जाएगा। बात समझ में आई, क्लियर हुई। अब देखो इससे एक और चीज़ बता रहे हैं आपको, ध्यान से समझना। यदि आपको ऐसे दिया गया हो, ये था ग्यारह को क्या हम ये लिख सकते थे कि दस की पावर एक प्लस वन, ठीक है। इसके बाद अगर आपको एक सौ एक का पूछ रहे divisibility रूल, तो क्या हम इसको लिख सकते हैं दस की पावर दो प्लस वन, क्योंकि हो जाएगा हंड्रेड प्लस वन, एक सौ एक आ जाएगा। अब देखो इसका मतलब अगर इसमें संख्या दिया गया होता है A B C D E F G H, तो इसमें कैसे चेक करते हैं हम लोग, तो इसमें चेक करने का तरीका था, इसमें एक घात थी तो एक एक को लिया था, इसमें दो घात है तो दो दो के पेयर बनाएंगे, एक दो तीन और चार, इनके नीचे गिनती लिख देंगे। सम वालों को सम के साथ जोड़ देंगे, विषम वाले को विषम के साथ जोड़ देंगे। बात समझ में आ रही है। तो सम को सम के साथ में, इसको इसमें, मतलब A B plus E F, और इसको इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे, एक और तीन वाले को, तो G H plus C D, और डिवाइड किससे कर देंगे, एक सौ एक से। अगर इनका अंतर एक सौ एक से डिवाइड है तो ये संख्या क्या होगी, एक सौ एक से डिवाइड होगी। यहाँ तक बात समझ में आया। अगर इससे कह देता एक हज़ार एक, तो इसको लिख सकते थे दस की पावर तीन प्लस वन। तो अब कितने के जोड़े बनाते, जैसे दे देता A B C D E F G H I J, तो एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, इसको भी एक दो तीन ही मानेंगे। तो एक दो तीन चार, सम वालों को सम के साथ जोड़ देंगे, A plus E F G, जैसे यहाँ तीन सौ पैंतीस होता है, यहाँ चार होता या आठ होता, कुछ होता, तो आठ प्लस तीन सौ बत्तीस पैंतीस कुछ दिया हो, plus B C D plus H I J, इनको जोड़ के और आपस में अंतर करके क्या करेंगे, भाग दे देंगे एक हज़ार एक से। मतलब एक घात तो एक एक जोड़ा, दो घात तो दो दो के पेयर, तीन घात तो तीन तीन के पेयर। ठीक है, कुछ मिला नया। अब देखो समझो कुछ और आगे। इसके बाद देखो अब बात कर रहे हैं हम लोग इक्कीस, पहले उन्नीस से चालू कर रहे हैं, उन्नीस, उनतीस, उनतालीस, उनचास, उनसठ, उनहत्तर, उन्यासी, नवासी, ये हो गया। इधर बात करते हैं अगर इक्कीस, इकतीस, इकतालीस, इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी और इक्यानवे। देखो इसका मतलब क्या है, इसको हम ये लिख सकते हैं क्या, बीस माइनस उन्नीस को क्या लिख सकते हैं, बीस में अगर उन्नीस में एक जोड़ दें तो क्या हो जाएगा, उन्नीस में यदि हम लोग एक जोड़ें, उन्नीस में यदि एक जोड़ दें तो कितना आएगा, बीस हो जाएगा। उनतीस में एक जोड़ दें तीस हो जाएगा, इसमें एक जोड़ दें चालीस हो जाएगा, इसमें एक जोड़ दें पचास हो जाएगा, इसमें एक जोड़ दें साठ हो जाएगा, इसमें एक जोड़ दें सत्तर हो जाएगा, इसमें एक जोड़ दें इक्यासी आ जाएगा, इसमें एक जोड़ दें नब्बे हो जाएगा। ऐसे इसमें एक घटा दें तो कितना आएगा, बीस आएगा, इसमें एक घटा दें तीस आएगा, इसमें एक घटा दें चालीस आएगा, इसमें एक घटा दें पचास आएगा, इसमें एक घटा दें साठ आएगा, इसमें एक घटा दें सत्तर आएगा, इसमें एक घटा दें अस्सी आएगा, इसमें एक घटा दें नब्बे आएगा। आप कहोगे ये कौन सी बड़ी बात सिखा रहे हो, ये तो हमें पता था। बड़ी बात इसमें ये है कि आपको उन्नीस का अगर फैक्टर निकालना है, जैसे उन्नीस का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ, हमें पता नहीं था कि ये उन्नीस का स्क्वायर है या नहीं है। आपको पता करना है कि ये डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो आप क्या करेंगे कि उन्नीस में एक जोड़ने के बाद आया है बीस, तो ये आया कितना है बीस, तो ये जो अंक आए इतने का इकाई में गुणा करके, चूँकि ये जोड़ने से आया है तो इसमें जितना बचे उसमें जोड़ के देख लो, तो दो एकम दो और दो इसमें जोड़ेंगे तो कितना आएगा अड़तीस। क्या उन्नीस से डिवाइड है अड़तीस, डिवाइड है तो इसका मतलब क्या आएगा जीरो शेषफल बच रहा है, तो इसका मतलब ये संख्या भी उन्नीस से डिवाइड है। बात समझ में आ रही है? जैसे अब उनतीस का चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि तीन का गुणा करके इकाई में फिर क्या करेंगे जोड़ देंगे। अगर यहाँ पे और बड़ी संख्या आती तो क्या करते, फिर गुणा करते दो का, फिर घटा के चेक करते, ठीक, जोड़ के चाहे देख लो, ये था तीन आठ, हमें ये भी नहीं पता है तो इसमें फिर दो का गुणा कर दो, आठ दूनी सोलह, सोलह जोड़ दो, उन्नीस आ गया, अब तो पता है उन्नीस डिविजिबल है। इस प्रकार सिंपल करते चले जाते हैं। अब उनतीस का कहेगा तो तीन का गुणा करके प्लस है तो जोड़ना है, उनतालीस का कहेगा तो उनतालीस का डिविजिबिलिटी रूल क्या होगा, विभाज्यता का नियम, चार का गुणा करके जोड़ना है, पाँच का गुणा करके उनचास में जोड़ना है, तो ये सब हो गए इसके इतने के। इसमें घटाने से आया है तो इसमें क्या करेंगे, घटा के चेक करेंगे। जैसे देख लो अब इसका बता दे रहे हैं इकतीस का, इकतीस का जो होता है वो कितना होता है, तीन इकतीस का होता है नौ सौ इकसठ। अब ये चेक करना है डिवाइड है कि नहीं है, तो ये माइनस करने पे आया है, वो भी कितने का, तीन का। तो तीन का इसमें गुणा करके माइनस कर दो तो तीन जो कम तीन, तीन माइनस करेंगे कितने बचेंगे, तिरानवे। तिरानवे देखो डिवाइड है कि नहीं है, तीन बार में डिवाइड हो जाएगा। फिर भी आपको लग रहा है कि नहीं पता है इतना, तो फिर तीन का गुणा करके घटा दो, तीन त्रिक नौ घटाएंगे कितना आएगा, जीरो। और जीरो एक ऐसी संख्या है जो इकतीस से पूर्णतः डिवाइड हो जाएगी, तो इसका मतलब क्या है, ये भी संख्या डिवाइड है। तो इसमें कैसे ज्ञात करते हैं, माइनस करके। जैसे इकतालीस का कहता तो चार का इकाई में गुणा करते, घटाने से आया तो घटा के चेक कर लेते। इस प्रकार ये प्राप्त कर लीजिए। अब देखो सात का हमने अभी तक क्यों नहीं बताया था ये समझो। सात का इसलिए नहीं बताया था कि सात का डिविजिबिलिटी रूल पता करना है तो सात का पहाड़ा पढ़ो और ऐसी संख्या के नज़दीक जाओ जिसमें एक जोड़ने एक घटाने पे जीरो वाली संख्या प्राप्त हो जाए, मतलब इनमें से ऐसी कोई संख्या प्राप्त हो जाए। तो सात त्रिक कितने होते, इक्कीस। इक्कीस आपको प्राप्त हो जाएगा। इसका मतलब जो इक्कीस का रूल होगा डिविजिबिलिटी का वही सात का होगा, मतलब दो का गुणा करके क्या करना है, घटाना है। जैसे सात सत्ते उनचास, उनचास सत्ते होते हैं तीन सौ तैंतालीस। अब इसको चेक करना है आपको कि सात से डिवाइड है कि नहीं है, तो क्या करेंगे, दो का गुणा करके घटाना है। इसमें दो का गुणा करके घटा दो, तीन दूनी छः, छः इसमें घटा दिए, घटाने से आ रहा है। जिसमें छः घटाएंगे तो कितना आएगा, अट्ठाईस। अट्ठाईस सात से डिविजिबल है तो ये संख्या भी क्या होगी, अट्ठाईस से डिविजिबल होगी। अब जैसे आपको तेरह को पता करना है तो तेरह दिया उनतालीस, उनतालीस का जो डिविजिबिलिटी रूल होगा वही तेरह का होगा। चाहे सत्रह का पता करना है तो सत्रह तिया इक्यावन, जो इक्यावन का डिविजिबिलिटी रूल होगा वही क्या होगा, इक्यावन का वही सत्रह का होगा। तो आप लोग क्या करेंगे, इस प्रकार क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करेंगे, लगाएंगे। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या उत्पन्न हो रही है, आपको पहले बात तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा तीस तक पूछे जाएंगे, फिर भी हमने आपको बता दिए कि जितने तक करना चाहें आप कर सकते हैं। फिर भी आपको कोई समस्या आ रही है तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कर दें, अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। बस आपसे इतनी ही सहायता चाहिए, ठीक है। राधे राधे।